नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Satyam Srivastava, let's get education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज है 17 जुलाई और हम लोग देखने वाले हैं 17 जुलाई के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को। तो सबको पता है हम लोग सेशन बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने इस बेहतरीन सेशन को। पहला क्वेश्चन है, किस टीम ने एगस बाउल स्टेडियम में कोरोना वायरस के प्रकोप के बाद मेजबान इंग्लैंड को हराकर पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच जीता है? तो यहाँ पर आपका आंसर बनेगा आंसर नंबर तीन, यानी वेस्ट इंडीज ने क्या किया है कि जो मेजबान इंग्लैंड की टीम है उसको हराकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच जीता है कोरोना वायरस के प्रकोप के बाद। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है। अब एक चीज देखिएगा, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, दक्षिण अफ्रीका हो गया, बांग्लादेश हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, कहीं ना कहीं ये कोई ना कोई गेम होस्ट कर रहे हैं। देखिएगा, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं जो आपका फ्रांस है, ठीक है, ये 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का थर्टी थर्ड एडिशन होस्ट करने वाला है और 32 वाला एडिशन कौन होस्ट करेगा? जापान 2020 में। ठीक है, फिर 2028 में चौंतीसवां संस्करण कौन Los Angeles California USA host करेगा। ठीक है, जो बीजिंग चाइना है 2022 के शीतकालीन ओलंपिक का चौबीसवां संस्करण होस्ट करेगा और मिलन एंड कोर्टेना दे एम्पेजो इटली में 2026 के शीतकालीन ओलंपिक का ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन होगा। आई होप सो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बिल्कुल से क्लियर होंगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाणिज्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार कौन सा देश 2019-20 में लगातार दूसरे वित्त वर्ष के लिए भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बना हुआ है और दो देशों के बीच द्विपक्षीय व्यापार अठासी दशमलव सात पाँच अरब डॉलर रहा है। तो यहाँ पर एक लाइन में आपका आंसर बनेगा आंसर नंबर एक यानी यूएसए। ठीक है, यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आंसर बन रहा है। अब यहाँ पर एक चीज देखिएगा, जो चाइना है, थाईलैंड है, सिंगापुर है और ब्राजील है, कहीं ना कहीं ये किसी ना किसी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन रहे हैं। ठीक है, अब ध्यान देते हैं। देखिए जो आपका न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड में देखिए 2021 के आईसीसी महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप 50-50 ओवर वाला होस्ट किया जाएगा। ठीक है, फिर देखिए जो ऑस्ट्रेलिया है दो हज़ार बा-, 2020 के आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पुरुष और महिला वाला होस्ट होगा। जो आपका भारत है 2021 का आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पुरुष वाला होस्ट होगा। दक्षिण अफ्रीका 2022 आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप महिला वाला होस्ट होगा। दक्षिण अफ्रीका 2020 आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप पुरुष वाला होस्ट होगा। बांग्लादेश 2021 आईसीसी अंडर 19 महिला वर्ल्ड कप होस्ट होगा। जो भारत है 2023 आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 50-50 ओवर वाला होस्ट करेगा। तो आई होप से यहाँ पर आपको सारी चीजें बिल्कुल से क्लियर होंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसे 2020 मोहन बागान रत्न मिलेगा? तो यहाँ पर एक लाइन में आंसर बनेगा आंसर नंबर पांच, यानी गुलबख्श सिंह और पाशाल नंदी, इन दोनों को क्या मिलेगा? 2020 मोहन बागान रत्न मिलेगा। अब देखते हैं जो अशोक कुमार जी हैं और सौरभ गांगुली जी हैं, इनको भी अभी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया था, ठीक है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था। तो यहाँ पर I hope so आपको सारी चीज़ें बिल्कुल से क्लियर होगी, ठीक है। तो अपने पढ़ने का क्रम यही रहने वाला है, जितने ऑप्शन होंगे हम सारे ऑप्शन को बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कौन सी कंपनी 12 लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार करने वाली पहली भारतीय फर्म बन गई है? तो एक लाइन में आंसर बनेगा आंसर नंबर दो, यानी R I L Reliance industry limited बारह हजार करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार करने वाली पहली भारतीय फर्म बन गई है, ठीक है। अब यहाँ पर जितने भी हमारे बैंकों के नाम है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया हो गया और आई डी बी आई हो गया, आइए कहीं ना कहीं इन बैंकों को हम लोग जरा सा देख लेते हैं, इनकी टैगलाइन देखते हैं, ठीक है। तो चलिए इनकी टैगलाइन एक बार हम लोग देख लेते हैं। ओके, देखिए जो आपका सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है, इसकी टैगलाइन है central to you since 1911, headquarter है इसका मुंबई में, ठीक है, और पल्लवी महापात्रा इसकी एमडी एंड सीईओ हैं। इंडस इंड बैंक का जो टैगलाइन है good people to grow with है और पुणे इसका हेडक्वार्टर है और सुमंत कतपालिया इसके एमडी एंड सीईओ हैं। जो आपका आईडीबीआई बैंक है 1 जुलाई 1964 में ये बना हुआ था। आओ सोचे बड़ा इसकी टैगलाइन है, मुंबई इसका हेडक्वार्टर और राकेश शर्मा जी इसके एमडी एंड सीईओ हैं, ठीक है। Next Indian bank, your own bank, आपका अपना साथी इसकी टैगलाइन है, चेन्नई हेडक्वार्टर है और एम एस, एम एस पद्मा चुंदरू जी इसके कौन है, एमडी एंड सीईओ है, 1907 में बना था। कोऑपरेटिव बैंक 12 मार्च 1906 में बना हुआ था और पीबी भारती इसके एमडी एंड सीईओ है, मंगलोर इसका क्या है, हेडक्वार्टर है और सर्व जहां सुखिना भवन तो इसकी क्या है, टैगलाइन है। I hope यहाँ पर आपको सारी चीजें बिल्कुल से क्लियर होंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अवध बिन हसन जामी का निधन हो गया है, वह थे, तो आंसर बनेगा आंसर नंबर एक, यानी वह कार्टूनिस्ट है, ठीक है। अवध बिन हसन जामी का निधन हो गया है, वह क्या थे, कार्टूनिस्ट थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आपके लिए बन रहा है। ओके, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है नागदीदास साध्वी का हाल ही में निधन हो गया है, वह थे, वह भैया क्या थे, तो एक लाइन में आपका आंसर बनेगा आंसर नंबर पांच, उपरोक्त सभी, यानी वो पत्रकार भी थे, समीक्षक भी थे, लेखक भी थे और राजनीतिक विश्लेषक भी थे, ठीक है। तो इस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन एक नंबर में पूछ लिया जाता है कि भैया इनका हाल ही में निधन हो गया है, बताओ ये क्या थे या बताओ ये क्या थे, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको जानकर रखनी है कि कभी ना कभी कहीं ना कहीं चीज़ें इंटरलिंक होकर के आ जाती हैं, तो हमारे लिए विशेषकर इंपॉर्टेंट हो जाता है उन चीज़ों को याद करना। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश को भारत ने 8 बिलियन अमेरिकी डॉलर के नगद अनुदान के तहत आउटडोर फिटनेस उपकरण सौंप दिए हैं? ठीक है, सौंप दिए हैं तो आंसर बनेगा दो, यानी मालदीव को। क्या किया है भारत ने 8 बिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ नगद अनुदान के तहत आउटलेट सौंप दिया है। ठीक है, अब यहाँ पर आपके लिए एक काम बनता है कि जितने भी देश हैं उनकी एक्सरसाइज, यानी हमारे साथ उनकी एक्सरसाइज, जैसे बांग्लादेश है तो इसके साथ हमारी है अगर संप्रति, तो कहिए सर हाँ सर संप्रति है। श्रीलंका के साथ में मित्र शक्ति है, नेपाल के साथ में क्या है आपकी सूर्य किरण है, मालदीव के साथ में इकोविरिन है, मालदीव के साथ में इकोविरिन है, म्यांमार के साथ में इम्बेक्स है। जो भी है, आप लोग को ये होमवर्क है कि जितने भी हमारे देश हैं, जितने भी हमारे एक्सरसाइज हैं, इन सारे एक्सरसाइज को एक बार आप पढ़िएगा। मैंने ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बना रखा है, ठीक है, आप जाइएगा लेट्स गेट एजुकेशन पर और वहाँ के playlist में एक बार चेक कीजिएगा। playlist में International program करके है, वहाँ पर ये सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं किस देश के साथ कौन सा युद्ध हुआ था, कैसे क्या हुआ था, सारी चीज़ें हम लोग अच्छे से डिस्कस कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने अगले पाँच से सात वर्षों में Google for Indian digitisation fund के माध्यम से भारत में डॉट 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 करोड़ की निवेश की घोषणा की है। तो एक लाइन में आंसर बनेगा आंसर नंबर दो, यानी पचहत्तर हजार करोड़, पचहत्तर हजार करोड़ भारत में निवेश की घोषणा की है किसने? गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई ने अगले पांच से सात वर्षों के लिए। अब ध्यान दीजिएगा होगा क्या है ऐसे में, जब सुंदर पिचाई जी यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे हमारे, तो कहीं ना कहीं जॉब्स डेवलप होंगी, ठीक है। और इस समय जो सबसे बड़ी प्राथमिकता है लोगों की वो है जॉब को लेकर के, क्योंकि लोगों की जो है जॉब जा रही है, जो अपनी सड़ी सी नौकरी करते थे उसको भी लेकर के वो बहुत सीरियस हैं और नौकरी अपनी कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए इस समय जो एग्रीमेंट हो रहा है ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सुंदर पिचाई ने अगले पाँच से सात वर्षों के लिए पचहत्तर हज़ार करोड़ का निवेश करने की घोषणा की है भारत में गूगल के through. Okay okay, I hope so यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बिल्कुल से क्लियर होती चल रही होंगी। ओके, का हमारा जो स्टेट है वो है अंडमान एंड निकोबार। चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं। देखिए, अंडमान और निकोबार का गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कैपिटल एंड लार्जेस्ट सिटी जो इसकी है वो है Port Blair, most most important है। डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर तीन, ठीक है, और तीनों डिस्ट्रिक्ट है इस वजह से हमारे लिए इनका नाम भी जान लेना जरूरी है। निकोबार आइलैंड है, नॉर्थ एंड मिडिल अंडमान है और साउथ अंडमान, ये तीन ही डिस्ट्रिक्ट हैं पूरे अंडमान में, ठीक है। ये अंडमान में पूरे तीन ही डिस्ट्रिक्ट हैं। देखिए, लेफ्टिनेंट गवर्नर यहाँ पर हैं देवेंद्र कुमार जोशी जी। लोकसभा की सीट है एक। ऑफिशियल जो लैंग्वेज है हिंदी है, इंग्लिश है, and most important Bengali is the dominant and most spoken language with 26% of population speaking Bengali, ठीक है, यानी बंगाली को 26% लोग यहाँ पर बोलते हैं।
आइए अब हम लोग यहाँ पर थोड़ी सी बात और डिस्कस कर लेते हैं अंडमान निकोबार के बारे में। The territory's population as per the most recent 2011 census of India was 37994, यानी 3,79,944 है तथा लिटरेसी रेट यानी जो लिटरेसी रेट है 86.27% है। Total land area of territory is approximately 8,249 kilometre square. The total area of Andaman Island is some, कहने का मतलब ये जो यहाँ का एरिया है वो 6408 किलोमीटर स्क्वायर है और अप्रॉक्सीमेट जो निकोबार आइसलैंड है उसका एरिया है 1841। ठीक है, तो इस तरह से हमको चीज़ों को ध्यान में रखना है। आइए देख लेते हैं यहाँ पर नेशनल पार्क। ठीक है, कैम्पबेल बे है, ठीक है, और गलाथा वे है, ठीक, महात्मा गांधी मरीन वंडोर है, मिडिल बटल आइसलैंड है और माउंट हेरिटेट है, ठीक, माउंट हेरिटेट है, सैंडल पीक है, नॉर्थ बटन आइसलैंड है, रानी झांसी मरीन है और साउथ बटन आइसलैंड है। ठीक है, ओके, अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं ये है मैप में अपना अंडमान निकोबार। चूंकि किसी के साथ अपने बॉर्डर्स को शेयर नहीं करता है तो इस वजह से हमको पढ़ने की ज़रूरत इसको नहीं है। ओके, तो आई होप सो आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching full video. Thank you, thank you, thank you.